अब आप पर आप पुराना सा एक रुमाल ले लीजिए और उसको किनार को खेचिए उसको स्क्वेर बिट पे किनार को खेचिए तो रुमाल थोड़ा सा खेचेगा पर बहुत ज्यादा ने खेचेगा शायद चंद मिलिमेटर खेचेगा पर अगर आप उसकी कर्ण पे उसकी डाइगनल पे अगर उमाल को खेचेगे तो वो बहुत ज्यादा खेचेगा और दर्जियों को इसका इल्म बहुत पहले से था ये देखिए डाइगनल पे कितना ज्यादा खेच रहा है और इसको कहते हैं बायस कट अब इसको हम कुछ का खेचाव है पर इसी रुमाल को कि अगर हम कर्ण को खेचेंगे और जो हम यहां पर कर रहे हैं यह देखिए इसकी कर्ण है और हम कर्ण को खेचेंगे तो कर्ण का खेचाव बहुत ज्यादा है इसलिए जो खास करके महिलाओं के जो कप्ड़े हैं वो हमेशा बायस कट में दर्सी काटते हैं, जिससे की उनका फिटिंग बहुत अच्छा आपाएं, यहाँ पर आपको वार्पिन विफ्ट, ताना बाना दिखाई दे रहा है, और ताना बाने के दिशा के अंदर खेचाऊ बहुत कम होता है, यह देखिए एक चौकुर बना है, और इसको करण पर खेच है, इसलिए जो दर्सी हैं, वो बायस कट पर महिलाओं के कपड़े काटते हैं, जिससे की फिटिंग बेहत उम्दा हो, और कपड़ा देखने में बहुत ही खुबसूरत लगे हैं,